हर सफल व्यक्ति की एक दुखद कहानी होती है और हर दुखद कहानी का सफल अंत होता है। इसलिए दुख को स्वीकार करते हुए सफलता की ओर आगे बढ़ना है और बढ़ते रहना है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है छः दिसंबर, स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। साथ ही दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बगल में घंटी है उसको जरूर ऑन कर लें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी तरह की करंट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। यदि आपको इस वीडियो से दोस्तों थोड़ी सी भी मदद मिलती है तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों मित्रों के साथ, जो भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सभी की मदद जरूर किया करिए। और दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखा करें, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर्स। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जनजाति सर्किट का विकास पेरेन कोहिमा दोखा परियोजना का उद्घाटन किस भारतीय राज्य में किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी नागालैंड। ठीक है, ऑप्शन डी नागालैंड। देखिए दोस्तों नागालैंड के जो सीएम है श्री नेफू रियो ने जनजाति सर्किट का विकास पेरेन कोहिमा वोखा परियोजना का उद्घाटन किया है। आपको बता दें कि भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय की स्वदेश दर्शन योजना के तहत राज्य में लागू होने वाली पहली परियोजना है। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि इस परियोजना के तहत मंत्रालय ने जनजातीय पर्यटन गांव, open air theatre, cafeteria, helipad इत्यादि जैसी सुविधाएं विकसित की हैं। ठीक है, तो हाल ही में जनजाति सर्किट का विकास पेरेन कोहिमा वोखा परियोजना का उद्घाटन किस भारतीय राज्य ने किया गया था? तो ये किया गया था दोस्तों नागालैंड में। वहाँ के जो सीएम हैं नेफ्यू रियो ने इसका उद्घाटन किया है। ठीक है, तो याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। विश्व मृदा दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? दोस्तों विश्व मृदा दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है ये पाँच दिसंबर को, यानी ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों हर वर्ष पाँच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है और इस दिन का उद्देश्य क्या है? स्वस्थ मिट्टी के महत्व पर ध्यान केंद्रित करना और मिट्टी के संसाधनों के सतत प्रबंधन के महत्व को दर्शाना। आपको बता दें दोस्तों कि याद रखिएगा विश्व मृदा दिवस दो हज़ार अठारह का विषय क्या है? ये है मृदा प्रदूषण का समाधान बने। ठीक है, मृदा प्रदूषण का समाधान बने विश्व मृदा दिवस दो हज़ार अठारह का थीम है। ठीक है, तो विश्व मृदा दिवस हर वर्ष का मनाया जाता है पाँच दिसंबर को। देखिए दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारा हौसला बढ़ाने के लिए, मोटिवेट करने के लिए प्लीज़ एक लाइक जरूर किया करिए। तो आज टारगेट रखते हैं दोस्तों पंद्रह हज़ार लाइक से कल आपने टारगेट पूरा किया था, तो आज भी फटाफट इस वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाएं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। इसरो के सबसे भारी और सबसे उन्नत उच्च थ्रूपुट संचार उपग्रह का नाम क्या है, जिसे पाँच दिसंबर दो हज़ार अठारह को फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया था? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका option B G sat eleven. ठीक है, देखिए दोस्तों इसरो का सबसे भारी और सबसे उन्नत उच्च थ्रूपुट संचार उपग्रह G sat eleven French Guiana से लॉन्च किया गया था। आपको बता दें कि इसे बिग वर्ड के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, बिग वर्ड। आपको बता दें कि लॉन्च वाहन Ariane five V A two forty six ने दक्षिण कोरिया के जीईओ कॉम्पैक्ट टू ए उपग्रह के साथ भारत के जी सेट इलेवन को लॉन्च किया है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। जी सेट यानी जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। ठीक है, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, ये याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों आप हमारे Facebook page online study point को जरूर लाइक कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर मैं डेली हैंड रिटन नोट्स आपके लिए शेयर करता हूँ। ठीक है, अपने फेसबुक एप्लीकेशन सर्च करके आप लाइक कर सकते हैं, या फिर इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे पेज को फॉलो जरूर कर लें। हाल ही में जारी पुस्तक ब्लू वाटर्स अहाय के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक दोस्तों Anoop Singh, option A correct हो जाएगा। देखिए दोस्तों नेवल स्टाफ के चीफ जो हैं एडमिरल सुनील लांबा ने ब्लू वाटर्स अहाय नामक पुस्तक जारी की है। ठीक है, आपको बता दें कि यह पुस्तक जो है 2001 से 2010 तक के भारतीय नौसेना के इतिहास के बारे में बताती है। ठीक है, इसका अनावरण भारतीय नौसेना दिवस के अवसर पर किया गया है और भारतीय नौसेना दिवस आपको पता है कि 4 दिसंबर 2018 को मनाया जाता है। ठीक है, प्रतिवर्ष 4 दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, आपको बता दें दोस्तों कि पुस्तक को वाइस एडमिरल अनूप सिंह द्वारा लिखा गया है। ठीक है, लेकिन इसको जारी किसने किया है? नेवल स्टाफ के चीफ एडमिरल सुनील लांबा ने। और इसके राइटर कौन है? वाइस एडमिरल अनूप सिंह द्वारा, जो 2011 में पूर्वी नौसेना कमान के ध्वज अधिकारी कमांड, कमांडिंग इन चीफ के रूप में सेवानिवृत्त रिटायर्ड हुए थे। ठीक है, तो हाल ही में जारी पुस्तक ब्लू वाटर्स अहाय के लेखक कौन है? लेखक है अनूप सिंह, लेकिन जारी किया है एडमिरल सुनील लांबा ने। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, 5 दिसंबर 2018 को भारत ने किस देश के साथ दो समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं जिसमें मुद्रा स्वैप पर एक समझौता भी शामिल था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यूएई। ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात। ठीक है, देखिए दोस्तों इसमें दो समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं जिसमें मुद्रा स्वैप और एक समझौता भी शामिल है। आपको बता दें कि मुद्रा स्वैप क्या है, ये दो देशों के बीच ऐसा समझौता है जो पूर्व निर्धारित मुद्रा विनिमय दर पर आयात और निर्यात व्यापार के लिए भुगतान और अपनी मुद्रा में व्यापार की अनुमति देना है। इसके अलावा बताएं दूसरा समझौता दोनों पक्षों के अफ्रीका में विकास परियोजना शुरू करने में सक्षम करेगा। ठीक है, तो याद रखिएगा दिसंबर 2018 में भारत ने किस देश के साथ दो समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं जिसमें मुद्रा स्वैप पर एक समझौता भी शामिल था, यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बोगीबील ब्रिज किस नदी पर स्थित है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी ब्रह्मपुत्र। देखिए दोस्तों 25 दिसंबर 2018 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने ब्रह्मपुत्र नदी पर बोगीबील पुल का उद्घाटन करेंगे। ठीक है, यह दोस्तों आपको बता दें कि असम के डिब्रूगढ़ को अरुणाचल प्रदेश में पासीघाट से जोड़ने वाला भारत का सबसे लंबा रेल एवं सड़क पुल है। ठीक है, कहाँ से कहाँ तक? असम के डिब्रू डिब्रूगढ़ को अरुणाचल प्रदेश में पासीघाट, ठीक है, याद रखिएगा। इसकी लंबाई है 4.94 किलोमीटर लंबा और ब्रह्मपुत्र नदी, ब्रह्मपुत्र के जल स्तर से 32 मीटर ऊपर रहेगा। इसका निर्माण जो है भारतीय रेलवे द्वारा किया गया है, ठीक है। तो बोगीबील ब्रिज किस नदी पर स्थित है? ये स्थित है ब्रह्मपुत्र पर, ठीक है। इसका आप याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है। रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन दिसंबर दो अठारह की शुरुआत में किस देश की आधिकारिक यात्रा पर थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूएस, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए, रक्षा मंत्री जो है निर्मला सीतारमन ने दो से सात दिसंबर तक संयुक्त राज्य अमेरिका की आधिकारिक यात्रा पर है। इस बैठक के दौरान रक्षा क्षेत्र में भारत और अमेरिका के बीच बढ़ती साझेदारी पर चर्चा आयोजित की गई और उन्होंने अर्लिंगटन नेशनल सेमेट्री मेमोरियल में अज्ञात सैनिक की कब्र पर भी पुष्पहार अर्पण किया है। तो रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन दिसंबर दो अठारह की शुरुआत में किस देश की आधिकारिक यात्रा पर थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यूएस। क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं दोस्तों फटाफट। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस दो अठारह का विषय क्या है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस दो अठारह का इसका विषय है option D, volunteers build resilient communities, ठीक है। यह पाँच दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस मनाया जाता है, ठीक है। हर वर्ष जो है पाँच दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस। आपको बता दें कि यह उन्नीस सौ पचासी में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा शुरू किया गया एक अंतर्राष्ट्रीय अनुसरण है, ठीक है। इसकी शुरुआत होती है उन्नीस सौ पचासी से। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस का विषय वॉलंटियर्स बिल्ड रेसिलिएंट कम्युनिटीज़ है। आपको बता दें कि दोस्तों यह स्थानीय स्वयंसेवकों, समुदायों और संगठनों के लिए स्थानीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विकास में उनके योगदान को बढ़ावा देने का अवसर है, ठीक है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नाइन्थ देख लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति ने पाँच दिसंबर दो अठारह को रेपो दर पर को कितने प्रतिशत पर अपरिवर्तित रखा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C six point sorry option D six point five percent, ठीक है। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति ने पाँच दिसंबर को रेपो दर सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट पर अपरिवर्तित रखा है, ठीक है। रेपो दर आपको बता दें कि रिवर्स रेपो दर भी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट पर अपरिवर्तित रखी गई है और रेपो दर वह दर है दोस्तों जिस पर आरबीआई अन्य बैंकों को ऋण देता है। इसका मतलब है दोस्तों कि होम लोन और कार ऋण दरों में बदलाव नहीं होगा, ठीक है। और छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति की अध्यक्षता आरबीआई के गवर्नर उर्जित पटेल ने की थी, ठीक है। तो रेपो दर को, रेपो रेट को कितने परसेंट पर अपरिवर्तित रखा है? Six point five percent. अगला क्वेश्चन है, 2023 में कौन सा शहर वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा बुडापेस्ट, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, international association of athletics federation ने घोषणा की है कि बुडापेस्ट जो है 2023 में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा, ठीक है, बुडापेस्ट। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि यह बुडापेस्ट ने जो है दो बार International Association of Athletics Federation विश्व इंडोर चैंपियनशिप और यूरोपीय एथलेटिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी की है, ठीक है? दो बार पहले भी कर चुका है। आपको बता दें दोस्तों कि 2019 का वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप दोहा में और 2021 का संस्करण यूजीन ओरेगन में आयोजित किया जाएगा, ठीक है? 2019 का कहाँ पे होगा? दोहा में और 2021 का संस्करण कहाँ पे होगा? यूजीन ओरेगन में आयोजित किया जाएगा। और बुडापेस्ट की बात करें तो बुडापेस्ट की कैपिटल क्या है? हंगरी है, ठीक है? दो हज़ार तेईस में कौन सा शहर वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? ये करेगा बुडापेस्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दिल्ली डेयरडेविल्स टीम का नया नाम क्या है? इसका नया नाम हो जाएगा दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स, यानी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दिल्ली डेयरडेविल्स का नाम चेंज करके अब दिल्ली कैपिटल्स रखा गया था, ठीक है, रखा, रख दिया गया है। आपको बता दें दोस्तों कि ये इसका जो प्रतिनिधित्व करने वाले हैं पार्थ जिंदल और जीएमआर के किरण कुमार गांधी दिल्ली कैपिटल्स के सह मालिक हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। और आपको बता दें कि दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान कौन होंगे? श्रेयस अय्यर और ऑस्ट्रेलियाई रिकी पोंटिंग जो दिल्ली कैपिटल्स के कोच होंगे, ठीक है, रिकी पोंटिंग जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर थे, ये कोच हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पेरिस में बैलन डियोर समारोह में किसने कोपा ट्रॉफी 2018 जीती है? तो जीती है दोस्तों कैलियन एम्बापे, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए फ्रांसीसी फुटबॉलर जो है कैलियन एम्बापे को 3 दिसंबर 2018 को पेरिस में बैलोन डियोर समारोह में कोपा ट्रॉफी का विजेता जो इनको नामित किया गया है। और यह ट्रॉफी दोस्तों आपको बता दें कि इक्कीस वर्ष से कम उम्र के सर्वश्रेष्ठ युवा फुटबॉल खिलाड़ी को दी जाती है। और आपको बता दें कि वह ट्रॉफी के पहले विजेता हैं कैलियन एम्बापे। आपको बता दें कि इस नए नाम का जो पुरस्कार का नाम बैलन डी और विजेता रेमंड कोपा के नाम पर रखा गया था, ठीक है, पूर्व बैलोन डी और विजेता जो है रेमंड कोपा के नाम पर यह रखा गया है। तो पेरिस में बैलन डी और समारोह में किसने कोपा ट्रॉफी जीती है? फ्रांसीसी फुटबॉलर कैलियन एम्बापे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसे भारतीय स्टेट बैंक की डिजिटल ऐप योनो के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्वप्ना बर्मन को, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी डिजिटल ऐप योनो के लिए स्वप्ना बर्मन को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, ठीक है। योनो के बारे में आपको बता दें कि बैंक का डिजिटल प्लेटफॉर्म जो कि एक ही ऐप के माध्यम से दोनों लाइफ स्टाइल और बैंकिंग उपलब्ध करवाता है, इसको 2017 में लॉन्च किया गया था इस ऐप को। आपको बता दें दोस्तों स्वप्ना बर्मन जो है इन्होंने जकार्ता इंडोनेशियाई खेल एशियाई खेलों में जो कि इंडोनेशिया जकार्ता में हुए थे, इन्होंने हेप्टाथलॉन में गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है, स्वप्ना बर्मन ने हेप्टाथलॉन में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के डिजिटल ऐप योनो के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? स्वप्ना बर्मन को, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर फटाफट मैंने क्वेश्चन पूछा था, संयुक्त राष्ट्र framework convention on climate change में भागीदारों के सम्मेलन की चौबीसवीं बैठक कोप ट्वेंटी फोर किस देश में शुरू हुई? ये हुई थी पोलैंड में। ऑप्शन भी करेक्ट था, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं आज का फटाफट सवाल क्या है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। हर वर्ष नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें डिटेल के साथ लिखेंगे दोस्तों, क्योंकि आप जितना ज़्यादा डिटेल में लिखते हैं उसके आपको चीज़ें जानकारी जो याद रहती है, ठीक है। यदि आपने कल की करंट अफेयर्स की वीडियोस नहीं देखी दोस्तों, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और डेली दोस्तों आप मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर करंट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें, क्योंकि आजकल हर गवर्नमेंट एग्जाम में करंट अफेयर्स का वेटेज बहुत बढ़ गया है, ठीक है। तो आपके स्कोरिंग है एक टॉप टॉपिक, तो आप जरूर देखा करें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।